Salman Khan Vivek Oberoi को फूटी आंख तक नहीं देखते हैं। Vivek Oberoi सामने भी हो तो Salman Khan ऐसे इग्नोर करते हैं जैसे कोई सोफा रखा हो। Vivek Oberoi की सॉरी को भी सलमान ने कुछ इस तरीके से इग्नोर किया। और Vivek Oberoi से सलमान के रिश्ते क्या बिगड़े कि सलमान के दोनों भाई Sohail और अरबाज, जिनके विवेक से बहुत अच्छे रिश्ते थे, वो भी थोड़े खराब हुए। लेकिन सलमान की एक फैमिली मेंबर है जो Salman Khan से जरा भी नहीं डरती है और उन्होंने Vivek Oberoi के साथ पूरी रात जमकर party की। ये फैमिली मेंबर और कोई नहीं बल्कि Sohail खान की Wife Seema है। सीमा खान चाहे फिल्मों में ना काम करती हो, चाहे उन्होंने ग्लैमरस इंडस्ट्री से दूरी बनाए रखी हो, लेकिन वो इस इंडस्ट्री का हिस्सा है। उनके सर्कल में कई स्टार वाइफ्स शामिल है जिनके साथ सीमा खान का उठना बैठना है। सीमा खान ने हाल ही में एक party अटेंड की। ये party सीमा खान के भाई बंटी सजदेह की party थी। बंटी सजदेह एक टैलेंट मैनेजमेंट कंपनी चलाते हैं जहां पर दिशा सालियान भी काम करती थी। हालांकि अब तो उनकी कंपनी दूसरी हो गई है। तो ये कहना गलत नहीं होगा कि बंटी सजदेह इंडस्ट्री के बड़े-बड़े स्टार्स के साथ कनेक्टेड है। ऐसे में बंटी सजदेह ने मुंबई में अपनी एक party रखी जहां पर सीमा खान मौजूद थी और इसी party को अटेंड किया Vivek Oberoi ने भी। सबसे बड़ी बात, ऐसा नहीं देखा गया कि Vivek Oberoi के जाने के बाद सीमा खान ने party छोड़ी हो या फिर सलमान के साथ विवेक के रिश्ते कैसे हैं, इसलिए बंटी सजदेह भी विवेक को इनवाइट ना करे, ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिला। फैमिली काफी कंफर्टेबल थी विवेक के साथ और लेट नाइट तक ये party जारी रही। तो ये वाकई में एक शॉकिंग बात है क्योंकि इससे पहले हमने देखा था कि Vivek Oberoi रोजी नाम की एक फिल्म कर रहे थे और आगे चलकर इस फिल्म में अरबाज खान की एंट्री हो गई। जैसे ही अरबाज खान इस फिल्म में आए, तुरंत Vivek Oberoi ने इस फिल्म को छोड़ दिया। तो तब एक बार फिर से पता चला था कि सिर्फ सलमान ही नहीं बल्कि उनके फैमिली मेंबर्स भी विवेक के साथ काम नहीं करना चाहते हैं। लेकिन सीमा ने विवेक के साथ party करके प्रूव कर दिया कि उनकी फैमिली का किसी से कोई भी पंगा हो, सीमा खान अपनी दोस्ती आगे चलकर निभाती ही है।